हेलो दोस्तों स्वागत है आपके अपने चैनल अनिली गुमार लेक्चर में प्रेंट्स आज की हम इस वीडियो में देखेंगे बीएसी फस्टेर का एक नया टॉपिक वक्रों का अनुरेखण कैसे करें ठेक है अर्थात कर्व ट्रासिंग कैसे करें ठेक है तो अभी तक हमार मतलब बहुल बिंदू नामक चैप्टर कंप्लीट हो चुका है तो उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देदी जाएगी वहां से जाके आप पहले बहुल बिंदू को देखिए तभी आपको वक्रों का असानी से समझ में आएगा तो चलिए प्रेंट्स हम वक्रों के arta कर सकते हैं सब्सक्राइब करना होता है ठीकते तो चलिए अपन अंपूरन को यहां पर डिसक्सक्राइब से अपने को समय मित, चेक करना होता है कि अब समय मित अन्दर क्या क्या आता ह। क्योंकि अपने को वक्र ड्रा करना है और वक्र ड्रा करने के लिए अपने को वक्र किस पर ड्रा करते हैं एक्सक्ष और वाइक्ष किसी स्पेस पर ही तो ड्रा करते हैं मतलब चाहे वाइक्ष पर करें या एक्सक्ष पर करें यहीं पर अपन करते हैं तो अपन देखेंगे कि जो अपना वर्द दिया गया है एक्स में सम्मित है याकि चुल्स के कईंसे चेक करें ठीक है, एक सक्ष में समय मित्ता कैसे चेक करें, सबसे पहले हम इसे क्या करते हैं, चलिए ठीक है, रहने देते हैं, एक सक्ष में समय मित्ता ग्याद करने के लिए, आप वाई की जगह माइनस वाई रख दें, वाई की जगह, वाई की जगह माइनस वाई रख दें, तो वक्र में कोई परिवर्ता नहीं होना चाहिए तब आपन कहेंगे कि जो वक्र है वह x अक्ष में सम्मीत है ठीक है और यदि y x में सम्मीत देखें तो यदि y x में देखेंगे तो x equal to minus x रखेंगे तो वक्र में कोई परिवर्ता नहीं होगे तब आपन कहेंगे कि जो अपना वक्र है वाई अख्ष में सम्मित है ठीक है इसी प्रकर X और Y दोनों अख्ष में सम्मित ग्याद करने के लिए बारी बारी से क्या करेंगे X की जग है minus X तता Y की जग है minus Y रखने पर वक्र में कोई परिवर्ट नहीं होगा तब आपन कहेंगे कि जो वक्र है All rightσω mainly a ticket इसी प्रकार रिष्ट चातुर्थांसों में देखें हो सकता है की बिपरीट चानुर्थांस में ही पिखें है TO बीपरीट चातुर्थांस में देखनेके लिए क्या करेंगे के ठीक है देक्या क्या आफ या बज़ुट करें विफरीट च छेक करने हम एक्स की जगा माइनस एक्स यारी और इन्हें रखने पर वक्र पर यह दी कोई परिवर्वधार्था नहीं हो तब आपन कहेंगे कि जो वक्र है वै कि प्रीद चेत्फ पर छेक करेंगे अब देख लिजिए कहीं य इकला टू एक्स रेखा पर तो शम्मविद नहीं है तयाद में य इकला टू एक्स रेखा पर चेर करते हैं तो इसे चन्त करने के लिए डिर्यक्त कर न सबस्की जग राखेंगे द tätा य की ज़ग ए हट यग्स रखेंगे तो जो वक्र होगा उसमें दी कोई परिवाटिन नहीं था तब आपन कहेंगे कि जो वक्र है जो अपना वक्र है वह वाई कॉल टू एक्स पर समयनी रहत है फ Lords वाते finden कर ले ने के बाद इन पर इन वम से किसी सम्मित ही होगा इन पर पता कर लेते हैं तो second-issä अपने को मोंड विंदु पर पता करना होता है कि तो दिखेए को बताएं के पूरी बात है आपको तो दूसरा नमर कैहाता है मोल विंदू क्वाइड मोल विंदू मोल बिंदू की प्रक्रती चेक करेंगे ठीक है जैसा कि अभी हमने पिछली वीडियो में सीख चुका है तो मोल बिंदू की प्रक्रती देखने के लिए सबसे पहले आप वक्र पर देखेंगे कि वक्र पर कहीं अचरपद तो नहीं है यदि वक्र पर अचरपद होगा तो वहां पर मोल बिंदू नहीं होगा ठीक है यदि वक्र के समी करण में कोई भी अचरपद नहीं होता तब अपन कहेंगे कि वह हैं मोल बिंदू पर नोड कस्प या वियुक्त है ठीक है तो अचरपद नहीं होना चाहिए ठीक है अचरपद उपस्तित नहीं होना चाहिए यदि नहीं है उपस्तित तब अपने चेक करेंगे कि नोड है मुल बिंदु पर यह कस्प है यह फिर भीयुक्त है ठीक है यह सब हमने पिछली वीडियो में सीख चुका है बहुट बिंदु नामक चैप्टर में चलिए इतनी बाते फैंट करने इक वाद अपन चलते हैं निर्देशांको के सपेक्ट प्रतीच छे दत्ता चलिए थर्ड टॉपिक ले लेते हैं कि निर्देशांको के सपेक्ट प्रतीच छे दता अब यहां बताएं कि क्यों देख रहे हैं कि वक्रों के अंडियकर में इनी पॉइंट को देखना पड़ता है तो इसमें अपने को चेक करना होता है कि इसमें ए नम्मर चेक करना होता है एक्सक्ष के सपेच समीथ एक्स अक्ष के सब एक्ष देखना होता है प्रति छेये दखता एक्स अच के सब एक्ष देखना है तो y equal to 0 इसी प्रकार यदि y यहां प्रतिछ दक्ता देखे वाई अच्छ के सापेक्छ कि तो यह होगा एक्स इक्सिकल टू जीरो रख नेट पर ठेक है इसके बाद आपन नैस्ट पॉइंट देखेंगे अनतह इसपरसी आनन्त इसपरसी क्या गयाद करेंगे प्रेंट आनन्त इसपरसी अनंतिस परसी की वीडियो हमने बना बना चुकी है तो उसकी लिंक हम आई वेटर में दे देंगे तो आई वेटर से आप चेक कर सकते हैं कि अनंतिस परसी कैसे ग्याद करते हैं इनी देखिए x की सपेअग्छ अनंति परसी ज्याद करना है गाले速 क्वाइ एक्ष के उच्चितंगाद की गुडआनको सुनने के complete रखना है ज़िए them सपिक्ष अन्ता इस पर से मिकाले तो वाई अक्ष के सपिक्ष वाई अक्ष के उच्चितम घात को सुनने के एक्वल रखना है ठीक फ्रेंट्स देखिए आपको समझ में नहीं आया होगो तो हम यहां पर एक्जामपर भी लेकर दिखा देते हैं ठीक है is ly square equal to 2 a तो यहां से अपने को अनंतित पर सी जाद करना है एक्स के उच्चितम घात के घुडांख को सुन के एक्वल रखने पर माले जिये यहां पर गड़ांक दिये गए 3y ठीक है तो इसमें x के उच्छितम घात क्या है x2 तो इसका गड़ांक क्या है 3y तो 3y equal to 0 रखेंगे तो यहां से जाननां 30 परस की y equal to 0 प्राफ्टों ठीक इस प्रकार ग्याद कर दें माली जी यहाँ पर अपने को दिया होता 3X तो इसमें Y2 का उच्छतम घात है ना उच्छतम घात है तो इसका गुड़ांग क्या है 3X तो यहाँ पर 3X अपने प्राफ्त होजाटी अंता इस परबिया जाए तो उसके बाद आपन विंदू ग्याद करेंगे ठीक है कि वक्र आखिर कहां से कहां तक प्रसारी तो देखिए वे ¿ast प्लस इंफनेटवी तक आप ले सकते हैं यहां से अपने x की की वैली अपने मन से मानना है उस वक्र में रखना है तो अपने को इस माइनस 50 से प्लस इंपनेटवी तक मान सकते हैं ठीक है कोई बरㅎ बान सकते है तो जो य थे वास्तिविक आनी चाहिए तब ही उसमें विस्षिष्ट विंदु तब ही वहां से वहां तक ड्रॉघ नहीं होगा ठीक है उसके बाद आपने देख चेतर विस्तार तो चेतर विस्तार किस प्रकार देखेंगे इसे निरोधारण होगा सबसे चोटी सबसे बड़ी सबसे प्लस की क्या है तो अपन कहाई देखेंगे प्लस में सबसे बड़ी वैलू क्या है उसे रखेंगे और अपन देखेंगे पर ही क्यем के जीतना या रहा है उतने पर ही छेतर विष्तारीत अट ऐसे ऌ navy नमर देखेंगे नती परिवर्तन बिन्दु को जलगे नती परिवर्तन और तन तो यदि आप इतनी चीजे find कर लेते हैं किसी भी वक्र में तो आप आसानी से किसी भी वक्र का आप किसी स्पेस पर वकर ड्रॉ कर सकते हैं तो चलिए अब हम एक फाइनल प्रिज ले लेते हैं और वहां से बताते हैं कि कैसे क्या-क्या अपनने घ्याद किया और वकर को ड्रॉ करने के लिए अपने को क्या-क्या की जरूरत पढ़ती हैं ठीके प्रेंट तो ध्यान दीजिएगा मान लीजिए अपने को एक्स अच्छी दिया जाया और वाई एक्स दीजिए ध्यान से देखेगा यहां पर पूरी बेसिक इंपोर्टेंट बाते हो जाएंगी तो फटा फटा फटे लाइक सब्सक्राइब ठो इसान में सब्सक्राइब तो यहीं सम्हित ऊण दोनों वक्ष्ण सेरी नहीं है तो उसे करेंगे ठिक है सबसे पहले चकरेंगे एक्स के वाज यदि दोनों अक्ष में भी सम्मित नहीं है यदि वहाँ पर भी नहीं होता तो हम देखेंगे कि कहीं रेखा y इक्वल टू एक्स पर तो सम्मित नहीं है तो जब इतनी बाते पता चलता है यह यह में होगा लगवग लगवग ठीक है और दोनों अक्ष में होता है तो वक्र इस प्रकार से होगा ठीक है और यदि रेखा y इक्वल टू एक्स में होता है रेखा y इक्वल टू एक्स ड्रॉ करनी पड़ीगे और फिर इस पर होगा थे बंद तो आपको समझ में आ गया अब उसके बाद देखते हैं उसके बाद आपनों को क्या चीज की जरोड़त लिए कि एक्सम्मीट नहीं है तो नोड है कसप या भीयुक्त है ठीक है क्योंकि अपने बंद एक्समीट है ज हम कहां से गुझारें कहीं सी घुझार देंगे ऐसा नहीं है तो अपन सबसे पहले मोल बिंदू पर ही पता करते हैं कि मोल बिंदू पर तो नहीं है यह दिए मोल बिंदू पर होगी तो उसे यहां से ऐसे गुजारेंगे ठीक है प्रेंट्स कैसे गुजारेंगे मौल बिंदु पर यहांसे ऐसे जाएगा तो इस परकार से मौल बिंदु पर पुर्प चेक करने के बाद अपन ज्याद करते हैं अनंत इस पर शीजिक करते हैं कि कहीं वकर अनंत पर कहां पर इस पर खर तो आपने पता चलता है तो यहां पर दो और यहां पर यह में थो अपना वक्र कुछ इस प्रकार से ढूर होगा मतलब दो तीन पर यह से कुछ हो ठीक है मतलब हो कोई नहीं कोई बिंदू चाहिए बिंदू अपने पथा चल लगा अनंटिस पर ची ज्याद करके उसके बाद आपने इन में क्या प्रतिशेद है इनने रेखा प्रतिशेद करती है कि नहीं इस प्रिखार से छोट ना पढ़ता है किसी वपकर को ड्रॉ करने के लिए और लास्ट अपने को जयाद करना पड़ता है कि किन बिंदी से कहां तक हुए छेत्र भीस तरीथ है जिसके लिए अबने को बिसीट दुका प्रियोग करना पड़ता है सेवन्त प्ट अपने को नती परिवरतन बिंदु उख आपका екै यहां पर कोई बिंदू क्या होता है माल लीजिये कि कोई वक्र है यहां पर आउतल है और यहां पर उतल तो यह जो बिंदू है नती परिवर्टन बिंदू कहलाता है उतल नती परिवर्टन बिंदू के मतलब है कि कहाँ पर इसकी नती चैंज होती है यहां पर नती इसकी चैंज होती है तो इस परकार से नतीफ परिवरतन बिंदों भी फाइंड करना बहुत ही जरूरी है एक बेसिक इस्ट्रेक्चर बनाने के लिए किसी भी वक्र का ठीक प्रेंट तो कि आपको समझ में आया हुगा यदि समझ में आता तो लाइक सब्सक्राइब ठोक दीजैं महागाल के इतरी बात से तो चलिए गाइड वीडियो को यहीं पर बंद करते हैं और आप जादा से दोस्तों तक इसे सेर भी किजिएगा थैंक्स पर वाचिंग माई वीडियो कि अ